तो अब हम देखेंगे फॉर्थ प्रॉलेम ठीक है तो फॉर्थ प्रॉलेम में क्या दिया हुआ है हमें 15 कॉट ए इस इक्वल टू 8 तो अब हमें यह जो कोश्चन है यह कोश्चन हमें अब सिंपल फॉर्म में या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोस के फॉर्म में convert करना होगा तो ये 15 जाएगा 8 के नीचे तो ये इधर पर आएगा cot A is equal to 8 by 15 तो बच्चों हब हम cot A को लेके भी ये problem solve कर सकते हैं मगर मैं आपको solve करने को आसानी जाएगी इस form में convert कर रहा हूँ तो cot A आता है 1 upon 10 A is equal to 8 by 15 ठीके तो cot A आता है 1 upon 10 ठीके तो अब हम 10 को reciprocal कर देंगे 10 A is equal to 15 divided by 8 ठीके तो मैं इधर पर देखो एक triangle consider कर रहा हूँ जो की इधर पर नीचे में नाम दूंगा A ठीके B और C जो की right angle triangle है तो हमें इधर पर क्या पता है let बोलेंगे और अब हम solve करेंगे let is equal to 10 A is equal to 15 divided by 8 मगर इसको क्या consider करेंगे K जो की हमने last problem में solve किया था मगर बच्चो A जो angle दिया हुआ है इसकी opposite side कौन सी है BC है और adjacent side है AB therefore इधर पर मेरे को 2 values मिल गया BC is equal to आ जाएगा 15 K और AB is equal to आ जाएगा 8 K जो की मैं अब इधर पर नाम mention कर रहा हूँ figure में तो AB मेरा है 8 K और BC है 15 K ठीके तो last time हमने जो procedure follow किया था वही procedure मैं follow कर रहा हूँ क्या follow करना है मेरे को इधर पर पहले hypotenuse find out करना है तो according to मैं पाइथागोरस से पाइथागोरस से रहम यूज करके मैं क्या इधर पर hypotenuse निकालूँगा AC square is equal to क्या आएगा AB square plus BC square तो इधर पर AC square नहीं मालूम हमें AC square find out करना है तो AB is equal to 8 K आएगा ठीक है 8 K plus BC कितना आएगा 15 K आएगा ठीक है 8 का कितना square 64 K square 15 का square कितना आजाएगा 225 K square तो बच्चो 64 plus 225 तो इधर पर क्या आएगा 289 K square जो कि हमें आया AC square हम क्या करेंगे root लेंगे squaring on both side तो मेरे को अभी इधर क्या मिल गया AC is equal to कितना आएगा 17 289 का root है 17 K square का root मिल जाएगा मेरे को K तो मेरे को अभी इधर पर क्या मिल गया triangle का hypotenuse मिल गया जो कि AC है 17 K मैं इधर diagram में mention कर रहा हूँ 17 K ठीके अब हमें क्या find out करना है sine A और C K तो बहुत easy है बच्चो sine A is equal to कितना आएगा opposite side divided by hypotenuse opposite side A का कितना है BC divided by hypotenuse है AC BC का value कितना है 15 K और hypotenuse कितना है 17 K K के cut हो जाएगा तो मेरा sign A आएगा 15 divided by 17 ओके ठीके और again second question sick A sick A means what मेरे को को से निकलना है और उसका मैं reciprocal करूंगा को से कितना आएगा को से आएगा adjacent side divided by hypotenuse तो adjacent side कितना है adjacent side A angle का adjacent side पूछा A B divided by A C आएगा A B कितना है A B है 8 K A C कितना है 17 K तो ये K के cut हो जाएगा इधर पर मेरे को क्या मेलेगा 8 divided by 17 बट मेरे को पूछा है sick A तो sick A आएगा 1 upon cos A ठीक है cos का reciprocal तो ये आजाएगा 17 divided by 8 ठीक है तो मेरा ये fourth question हो गया sign A आया 15 by 17 और sick आया 17 divided by नहीं इधर पर bracket नहीं आ रहा तो में अच्छे से देखो डाल रहा हूँ ये आएगा 17 जाने दो इसको नहीं डालेंगे sick A कितना आया मेरा 17 divided by 8 ठीक है अब हम देखेंगे fifth problem चलो जल्दी से note down कर दो डालेंगे